पूजितम् शुरनरोत्तमेरमुदा धर्मनन्दनमहं विचेंत्ये ओमवतारिने स्री स्वामिनारायनाय नमो नमहं स्री सहजानन्दाय नीलकंठाय च नमो नमहं स्री गुरुचरण कमले भ्यो नमो नमहं बोलो स्री स्वामिनारयन भगवाननी स्री हरी कुरुच्न महराजनी जै स्री घनस्याम महराजनी जै कथा सांभडनारा बधाज महराजना लाडिला भगतोने जै स्री स्वामिनारयन स्री हरी चरित्राम्रुच्सागर पूरुचोथू तरंग एकसोने चोथू भगवान स्री हरी नो उपदेश अने महराजनी करेली रंगक करीडा यतले रंगोत सव क्यों आ सुभग संयोग छे आपडे पन हमना ज़ आजे सातमी मार्च छे बारमी मार्च छे रविवारना दिवसे पूरुणी मानो दिवस छे भगवान नर्नारन देवना प्रागत्यनो दिवस छे उतासनीनो समयोँ छे अने तेज दिवसे जबर जस्त रंगोत सव छे पुझ्जिपात गुरुजीनी निस्रामा वर्ताल गादी पिठादी पती एकजार आठ आचारियस्री राकेश प्रसाजी महराज यमनी पावन उपस्थितीमा नावली गुरुकुलमा अती भविय रंगोत्सव अमना उजवासे तमरास नहीं संबंधी सगावाला होई इने जरूर थी के जो आरंगोत्सव मा जवा माटे अने वाला भगत आजे भगवान श्रीहरी रंगोत्सव करसे केनु वर्णन आपडे थोड़ू स्रवन करीशू स्रीहरी संत से कहत है अतिप्रीत ही लाई संत के सुभगुन अनन्त है कुन मुख्य ही रहाई स्रीहरी संत से कहत है अतिप्रीत ही लाई संत के सुभगुन अनन्त है कुन मुख्य ही रहाई भगवान स्रीहरी ये संतों ने बुलाव्या घणा हे तती पूछिऊ हे संतो संतों मा सुभगुण अनन्त छे पणे मा कया गुण मुख्य पणे रहिया होई छे तब संत बोलत भए स्रीहरी से कर जोर संत के सब गुण मुख्य हे हमकून सूजत ओर त्यारे संतों ये हाथ जोडिने कहिऊ हे प्रभू संतों ना बधाज गुण मुख्य होई छे ते सिवाय अमनेतु बिजुके सोजतू नथी अने प्रभू सुनाना घाट बदा एक सरखा होई नाम पनेक सरखू होई तोलुमा फेरफार होई तेने लिद्या न्यून के अथिक कही सकाई अने आ विवैकनी वातने चोक्षी जानतो होई छे बिजा बधातो सोनाने एककझ नाम थी जानता होई छे आपे पुचिऊ ते बाबदमा आपज साक्सात चोक्षी छो माटे आपज जानो छो माटे संतो ना मुख्यगुण नी वात आपज कहो त्यारे भगवान स्रीहरीय संतों ने कहियू स्रीकृष्ण भगवाने गीतामा वात कही छे ते वात ने हुँ तमारी आगल कहू छू तमारे पन ते वात ने मुख्य राखे नी जीवनमा बउस समझवा जिवया वात आवे छे सदगून ना सिंधु गंभीर स्थिरमातियति सयधिर सवने आपे हित उपदेश एवा संतने नामु हुँ सेश सदगून ना सिंधु गंभीर साधु तो सदगून ना सागर होई महराजनी वातमा का एक मरम छे सास्त्रो नी वातमा का एक समझवा जिवी बाबत छे वचना मुर्तमा महराजे आवात आपने घणी जग्याए घणी रिते समझावी छे महराजे परस्ण पुछो धर्मनिष्टा राखे तो स्वरूप निष्था जाई अने स्वरूप निष्ठा जाए, तो धर्म निष्ठा जाए, आवा संजोग मा कई निष्ठा राखेवी, अने एककज निष्ठा राखे, तो बन्य निष्ठा ओटोमेटिक जड़वाई केवाई, संकट समय मा कई निष्ठा ने राखेवी, महाराजे प्रस्ण पुछे वचना मुरुत्मा सु अधभूत भगवान स्वामिनाणनु चिंतन जे केटलू अधभूत महाराजे जवाब आपो एक स्वरूप निष्ठा राखेने कदात धर्मनिष्ठा छोडवी पड़े छोड़ी दे भगवानना स्वरूप निष्ठा जो अचाल हसे ने तो धर्मनिष्ठा आपन ओटोमेटिक आवी जसे माटे संकट समय आवे त्यारे धर्मनिष्ठा ने जती करवी स्वरूप निष्ठा ने नई महाराजने प्रस्ण पुछे व एक एवो सदगुण कयो छे एक सदगुण आवे तो पाचल बीजा बधा सदगुण आवे महाराज बोलिया एक आत्मनिष्ठा रूपी सदगुण एवो छे एक आवे तो बध्धा आवे फरी प्रस्ण पुछायो एवो कयो दोस छे एक दोस आवे तो बध्धा दोस आवे महराज बोल्या दिहा भीमान रुपी एक दोस एवो छे आ एक दोस आवे अतले बद्धा दोस आवे मेडिकल मा घणिवार बोलातु होई सांभडू छु कि डाइबितिस एक एवो रोग छे एक रोग आवे ने लाखु पेकेड ले नावे अनन्त रोगों ने साथे ले नावे येम दिहा भीमानी रुपी दोस एवो छे अनन्त दोस ने साथे ले नावे छे वचना मृतमा स्रिजी महराजय आपणने समझाय वो छे बद्धा गुण जीवनमा होवा जरूरी छे अजे इवाई बहुष सरस वाद छे दिसिद्ध फिलोसोफियो भगवान स्वामी नरायान बद्धा होवा जरूरी छे बट इट नोट पोसिबल तुहेव ओल वर्चुज एटे स्यम टाइम एक साथे बद्धा गुण मानसना जीवनमा आवी जाए तिसिद्ध नोट पोसिबल घणिवार बद्धा गुण होए तो पन कोई के वो समया आए तो बेचार गुण निकलिज जाए जे तो वेर वीशुद फोकस कई बाबत मा आपड़े फोकस करवू जोई जोई गणिवार नाना बालकोनी सभामा आवात बालकोने समझावा करू जो तमारा बद्धा पासे मोबाईल हसे ज्यतला कःथा सांभलो छो बद्धा पासे नानो यावी हो લેનેનેનાય જોઆપરો છે તો કામ નો ખરો તોય કામ નો કારો કામ નો કરો પેને બેનેનેનેનાઉજરૂર્થલ, નો ક के तो चाले, मोबाइल नुक कवर तम्ये ृतीं होएक नीची होएक चाले, मोबाइल नुक वर्जन लेट थेछों के ओल्ड होएक चाले, पर आ त्रण वस्तु फोन ओप्रेट करवा खिंपल शरी छे, कै कै वस्तु, there must be a battery charged there must be enough balance and there must be enough signal बरबर ने आर त्रण मात ये के द्वस्तु बाद करो तो चाले अजे बै भगवान स्वामेर्ण मुआ साइन्स चे श्री जी महारास संतो ने कहे चे संतो आंतो अनन्त गुण साधुमा हो जो ये पन एवा त्रण गुण येवा कया गुण चे जे साधुमा मुख्य हो आजुए संतो ये वातने पकड़ी न सक्या स्री जी महाराज येनो जवाब आपे चे स्रीमत भगवत गीता स्रीमत भागवत विगेरे सास्त्रों ना आधारे सांबल जो हां निर्मानी गुण रखना सब ही घट में प्राण रहे लगत बही निर्मानी गुण रखना सब ही घट में प्राण रहे लगत बही जड़ भरत भये सुकमूनी जैसे तुमारे वरतन रखना तेसे निर्मानी गुण रखना सब ही ज्यासुधी सरीर मा प्राण रहे त्यासुधी हे संतो तमारे सवहिए निर्मानी पड़ानो गुण राखू जवा जड़ भरत अने सुकदेव जी थया तेमना जेव तमारे निर्मानी थवू तेमना गुण रदैमा क्यलवी रखवा रात्रे के दिवसे तेने क्यारे भुलवा देवू नहीं निर्मानी पड़ू होई त्यारे ते साचो साधू गणाई निर्मानी पड़ू नहोई तो साधूताना गुण नास थाए जे बधात सद गुणोंनू मोल निर्मानी पड़ू छे आने बिजो गुण मनमा धिरज राकेवी आवी रिते सब गुण को निर्मान हे मूरा ओर रखना धिरज हिवूरा निर्मान धिरज क्समा जोवू साधू के भूसन हे सोवू सब गुण को निर्मान हे मूरा जयतला गुण छे ये बद्धा गुणननू मूल निर्मानी पड़ू छे ये निर्मानी पड़ू राक जो निर्मानी पड़ू ये पिजु नाम छे दाश. इके ल neutrमाने जीन्मा था है पास जे शच्संगमा थाई पास जे सत्सेंग मा थाई दास, एज सत्सेंग मा थाई पास दास पणू, निर्मानी पणू, बहु समझवा जेवो सद्गून चे आपड़े घणीवार कथा मा साम्भिलू चे बद्धा जगडानू मूल अहंकार चे मायानू मूल स्वरूप अहंकार चे सद्गूरू गोपालांद स्वामी एम कहे छे दिहाभिमान कारण सरीर मा रयूचे स्वामीना सब्दोने ध्यांती सामबल जो दिहाभिमान कारण सरीर मा रयूचे अक्सरधमना दर्वाजा सुधिया दिहाभिमान निकलवानू न थी अक्सरधमना दर्वाजे पोचता आधियाविमान जो निकली गयू तो अक्सरधमनी अंदर अने दियाविमान न निकलू तो अक्सरधमना दर्वाजे थी पाच्वाववानौ आतलो भयंकर दुर्गूण एकले अहंकार घणी वार कथामा कऊचु समाजने अन्या पृत्वीने दुर्गूणो थी जेतलू नुक्सन नथी थयू येना करता वधारे सदगूणोना अहंकार थी थयू छे दुनियाना व्यसनी फेली एवा मानसोये समाजने जेतलू नुक्सान नथी केरू येतलू नुक्सान कहवाता धार्मेक मानसोये अमेच साचा अमारूज साचु बाकी बद्धा खोटा अने आउँ अभिमान जे समाजमा जे वर्गमा जे सोसाइटीमा आवी गयूने येवी सोसाइटी लांबा समये केटली भयंकर रिते खतम थाईची तमी तियासमा जूँँगू बद्धा सदगुणनु मोल निर्मानी पणूँछे तमार्यने मारे आँख बंदकरिन विचारवानूँछे जो स्रिजी मारतनी वाद थोड़ी वाची लिए औने बिजु संतो मनमा दिरज रागचू अने संतो ना भूसना त्रण सदगुण छे एक निर्मानी पणू तिने धारण करवा जोई क्यारे भूलवान जोई तिन तिन मुख्य वरते जोई त्रिगुणा तेत कहावत ताई तिन देह तिन अवस्था जेहि तेहिसे पर जानना एहि तिन तिन मुख्य वरते जाई आत्रोन सदगुण साधुमा मुख्य पने होआ जोई अने आवीरिते जे त्रण गून जिर्मा छे, ये साचा आर्थमा त्रिगुणा 3 छे, येवा संतने त्रण देह, त्रण गून अने त्रण वस्ताती पर जणवा, येने ब्रमरूप जणवा, कया त्रण सद गून? निर्मानी पणूँ अविनासी पदने पामे छे अक्सर पदने पामे छे अक्सर धामने पामे छे कोण निर्मान मोहा पेल्लाम पेलो सद्गुण कयो जेमा निर्मानी पणू होई ख्रिष्ति बंधुअने नानी कथा बहुत सरस नानी कथा स्वर्गनू छत उचू छे स्वर्गनू छत उचू छे पन दर्वा जो बहुत नानो छे जे जुकी सके ने एज स्वर्गनी अंदर जही सके वा भैवा समझवा जे विवाद छे बोध कथा छे जुकी सके ने एज स्वर्गनी अंदर प्रवेशी सके पुझ्यपाद्गूरु जी कितली सरस नानी वाद आपने समझावे सत्संग माझे जीरो थाई ने ये भगवान्य गळ हीरो थाई सके सत्संग माझे जीरो थाई सके ये भगवान्य गळ हीरो थाई सके उतमने जो अभिमान्ना डाकला आपुने ओ हो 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 आखी पुरुथवी नो कागल करिन लखियने तो पुरुथ्विनों कागल टुको पड़े यटला, राजा, महराजाओ, साधुओ, मुनियो, महर्शियो, ब्रह्मर्शियो, देवर्शियो, राजवियो, संसारी, सन्यासी, साधु, ग्रहस्त, बालको, बेहनो, युवानो, बुढ्डाओ, खलास थे गया चे के ने लिदे, अहंकार ने लिदे, बयंकर दोस थे, बयंकर दोस थे, परिवारो खलास थे गया, कोई पन जगडा ना मूलमाओ, वारम वार काओ चो, दुनियानो कोई पन जगडो होई, धर्मनो होई, मंदीरनो होई, समाजनो होई, राष्ट्रनो होई, देशनो होई, अमारी પुरुषોની અમૃત વાની છે કોઈ પણ જગડા નું મોળ કા અહંકાર હસે અને કા આસકતી હસે કા અહંકાર હસે અને કા આસકતી હસે અને કા આસકતી હસે તો આસકતી પણ કાઈ ત્રણ સદ ગૂણ એવા છે જેમાં હોય એ લાલ કપડા વાળા હોય કા કાળા કપડા હોય પૂરુસમાં હોય કે સ્ત્રીમાં હોય જેમાં આત ત્રણ સદ ગૂણ છે એ બ્રમરુપ છે ત્રીગુણ આતીપ છે સાચા આર્થમાં સાધું છે મહારાજ ના સબ્દો જોઓ વચના મરુતમાં મહાજે ઘણી જગ્યાય આવા પ્રસ્નો સારંપુરનું વચના મરુત બારમું મહાજેમ બોલ્યા આમતો ગુણ અનંત છે ઘણા ગુણ આવે ને ઘણા ગુણ જાય પણ સાધુમા એવા કયા ગુણ છે જે અખણડ હોવા જોઈએ ક્યારે જવાન જોઈએ અને એ ગુણ ગયા તને સાધુજ નકે એવા કયા ગુણ છે વચના મૃતમા માહરજે પ્રસ્ન પોછે સંતોથી જવાબ નથ્યો સારણપુરનું વચના મરત બા જોયું તમે આ ત્રણ ગુણને સમજે વાજે વાજ્યા આવા સંધ એતલે ત્રણ ગુણે યુગ્તસંધ બાહીય દ્રષ્ટિતી ભલે દેહમાં રહીયા હોય પણ નિરમાની તાદિક ગુણે કરીને તો દેહથી પર છે નિરમાની પણુ દીરજ અને ક્ષમાં આ ત્રણ ગુણ વાળા સાધુતો અનંત લોકમાં પુજાઈ છે તમે સંસારમાં છો અને આ ત્રણ ગુણ જો તમે રાખી સકો તો સ્રજી મહારાજની દ્રષ્ટી માં તમે પણ તમાં ઉણા છીએ ઓછા છીએ નિરમાની પણુ એક નાની વાત આપણે સાંળી લઈએ કેટલો મહાન સદગોણ છે આપણા સં જેમ રાજાને પ્રધાન આખો દિવસ જોડે ને જોડે એમ રાજકુમાર અને પ્રધાન પૂત્ર પણ એટલા મિત્ર એવા થોડુ ઘણુ ખાવાનું મળી જયે તો કામ લાખ છે બંને સુતા છે પરધાન પોત્રને વેલ્લી ઉંગ ઉડી ગઈ વેલ્લો એકલો ખાવા નુક એક મળે આસેથી નગરમાં જતો રયો સોધવા માટે રાજકુમાર સુતો છે એવામાં એ નગર એસહેર એનું રાજા મરુત્યુ પામેલો એજે રાજા એને સંતાન નહ હોવાને કારણે એ આવશે આથીને છુટો મુક્યો રાજદવારી માણસો હાથીની આગળ પાચળ છે જોડે અને હાથી સુંધમાં કળસ લઇન ચારે વાજુ ઉફરે છે એમાં આ પ્રધાન પૂત્ર ભુક્યો છે વેલો જાગ્યો છે નગરમાં ખાવાનુ સ આ બાજુ રાજકુમાર સવારે જાગે પ્રધાન તુત્રને જોયો ને અકળાઈ ગયો ભૂખ લાગી હતી આ ક્યા મરી ગય ક્યા જતરેઓ કિધા વગર બે ભાજુની ચિંતા રાજકુમાર પણ કંટાલ નગર માં નિકળો છે થાક્યો છે અટવાતો અટવાતો નગર સુધી પઉચી ગયો નગર નિ ભાગોળ માં એનેક દુકાન જોય સોં જોયો દુકાનનું બોડ અહીં બુદ્ધી મળે છે સો મળે છે જોય તમે ગીની દુકાન જોવા મળે ચાની દુકાન મળે મળે મસાલની જેવિ વાદ છે બોં સમજવી વાજિ વાદ છે રાજકમાર પણ ચોકી ગયો રાજાનો ધીકરો હતો દુણ્યની વસ્તો केतले केतला नी होई जो 2 रूपया नी मले 10 रूपया नी मले 12 रूपया नी मले 50 रूपया नी मले 100 रूपया नी मले 1000 रूपया नी मले 5,000 नी पच्छी तम्हें लेवा नाचो आ बई तम्हें क्यो तो खरा मोंगाम मोंगी केतला नी मोंगाम मोंगी लाख रूपया नी बुद राजकुमार आतो, आत्मा सोनानु कडू होतु, साचा हिरा हता, कडू काईडू, पेला ने कईयू, जो, आ साचा हिरा छे लाख नी, लाखोनी किम्मत छे, आना बदलाम बुद्धी मल्से मलसे ने, आने लाखोनु कडू आयपू, शामे पेला दुकान वालाए, एक नानी चि लखेलू, तमारा करता नाना मानसने, तमारा करता मोटू पद मले, तो एने तमे स्विकारी लेशो, तो तमने एना करता मोटी मोटाई मलसे, सुला क्यो होतू, तमारा करता नाना मानसने, तमारा करता मोटी पद वी मले, अने तमे ने स्विकारी लेशो, तो तमने पण एना करता मोटु पद मलसे राज कुमार तो विचारे चेडो अवे तो लाख रूपिया आपी दिधा आमा हूं मले राजा नेकर उमगज मार बुचायलू ने चिठी वाद तो वाद तो बेचार वरवाचिन पाचोनगर मा निकलो भूख लागी हती खावा नुसोधवा तो एनकर बुद्धी आरे तो लेवा दिवा आतो नहीं लाख रूपिया मा बुद्धी आविरिते लए अने निकलो अन बराबर येज समय पर प्रदान पुत्र नी नगर यात्रा निकली जनो राज्या भिशेक थयो छे राज्या तरीके जनी वरणी थयी छे आत्थी उपर सोनानी अ राजकुमार रोड उपर रखड़तो रखड़तो एनी नजर गई अरे प्रदान नो दिकलो मारो बेटो त्याँ चड़ी गयो आमे बेव भुक्याची ये जम्मानु सोध्वानी कलाची अईया चड़ी गयो प्रदान पुत्र नी नजर पणाना अपर गई पर राजकुमार राजकुमार नो नोकर केवाँ दास केवाँ मारत केमू उपर बेचाए बेचाए आथी उबोराख्यो निचे उत्रयो बदा मानसोने कईयो कि आ राज्यनो खरो हकदार तो आछे अरे पणिम नचाले कमारेज बेशुआ पड़े ना हो तो आमनो सेवक छू आमारा स्वामी छे पराने आगरह करीन राजकुमार ने आथी उपर बेशारी राजाना राज्य र वंदन करया एतने वंदन न कर पत्थर आत्माली दो तो बोलो बुद्दी खप लगी गई निर्मानी पनूँ कोई किने जुकवां पनूँ कहवाई छे ने जुकता है वो जिसमें जान होती है अकड़पन तो मुर्दों की पहचान होती है मर्दू होई ए जुके नहीं जीवतों मान जुकी सके आपने थोड़ा जुकता सिखिए आपने थोड़ू जतू करता सिखिए बहु अधभूता चावी छें आ कथा साम्बली तमारा घर मा तमारा परिवार मा घणी बाबतना जगड़ा एवा होई कि जीए जगड़ानू कोई मुलद न होई नटू दादा आ अवस्तू छे एक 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 दो आवस्तू अईया मुको बिजय के दो आ खुड़ची अईया मुको अवे खुडची अईया मुके एक अईया मुके एमा कोई नुकसान के लाव छे नहीं पड़ ये जगड़ो एकलो मुटो थे में कि दू तो नहीं या मुखन केम ना मुखी बाव वर्सों पेलने आपड़ा सत्संग मा बनेली सत्य खटना रस्वडा मा हरी भक्तों स्यवा करवा गया मुद्धों थो कि आजे रस उसु बनावी शू येमा एक के आजे कड़ी बात बनावीएन renowned बिजा के डाल बात बनावीए कड़ी ने डाल, कड़ी ने डाल, कड़ी कड़ी करता रीष चड़ी दादा, ये वी चड़ी रीष, के पछे ना कड़ी थए, ना डाल थए, एका विजानी चटनी थए के बोलो है आ बद्धा जगडाना मुलुमा कोण बेठुचे, अहंकार, निर्मानी पण, धिरज पण, धिरज विशे तो केटली वाद करिये 21 मी सदीना मानस ने धिरज नामना सद्गुणनी खबरत न थी आजनो मानस एकलो अधीरो, एकलो बुदो उतावलियो बनी गयो छे आहा, जेने लख्यों चेने सलाम करवानू मन था है, दादा, जेने लख्यों चेने, क्यों लख्यों? उतावल थी बावल थाई सके, आमबो ना था है, उगवानी जेने उतावल होई, इबावल बनी सके, इआमबो ना बनी सके गुजरातिनी केवच्चे ने उतावले आमबा नव पाके। यहना माटे धिरज राखवीज पड़े। उगवानी जेने उतावल छे। यह बावल बनी सके, यह आमबो नव बनी सके। आज दरेक मानसने इंस्टन्ट, इंस्टन्ट खम्माण, इंस्टन्ट जलेबी, इंस्टन्ट करलो दुनिया मुठी में, रातो रात करोड पती बद्धाने आज करूँँछे। धिरज नामनो सदगुण आज जीरो थेवेवचे। आज सदगुण मा एकली मोटी थाकाच छे, एकली मोटी, अत्यारनी दुनियाना जेतला प्रस्णों देखाई छे, इप्रस्णों उकेलवा माटी एकज प्रस्ण जरूरी छे, चिनना राजा, याने, एक समाचार सांबल्या, इना नगरमा, एक एवो परिवार, आखा चिनन अंदर एना जेवो सुखी सम्रूद्ध ने, सांती प्री कोई परिवार में, एम कहवाई छे, कि ए परिवार नेवु पेडी थी, कोई जगडो नो तो ए परिवार, नेवु पेडी थी, कितली पेडी थी? आओ खंदान परिवार, चिनना राजाय, पत्र लखीने मोपले, कि तमारा परिवार मा अतली सांती प्रियता, अतली सम्रूद्धी, कोई परिवार बेचार पेडी थी सम्रूद्ध वही सके, पन सो पेडी थी कोई सम्रूद्ध वही सके? सो पेडी थी, चाली आओ ती सम्रूद्ध एक सर्खी, आओ खंदान परिवार, सम्रूद्धी, सांती, संप सुहरत भाव चिनना राजाये दूतने मोकलो पत्र लईने के तमारा परिवार मा आतली बधी सम्रुद्धी सांती संप सुहरत भाव एकता आ बद्धानु कारण सुँचे मने लेखित मा जवाब आपवा विननती चिनना राजानो पत्र वाची ए परिवार ना मुख्य व्यक्ति एक जवाब लख्यो जे जवाब एक एक एकज कागल मा आतो चिनना राजाये कागल खोल्यो जवाब मा लख्यो होतो नामदार स्री राजानू संबोधन अने तमारा प्रस्टनों जवाब एक लोट छे 9 वार दिरद सब्द लख्यो खै... 9 वार धिरद सब्द लख्यो होतो नवार नानी नन्द लख्य एतो तमें 1 वार 9 वकत दिरद राखिए जुओ सोमी वार जो प्रिणाम सारू ना आयतो मने के जoine आपणे 1 वार में नती राखिए सकता तायं? एक शेकन मा फ्रस्टेट थे जे आजनों छोकरो, खबर चेन तमने, एक शेकन मा तेनों बीपी उचू थे जाए, एक शेकन मा धुहाँ पुहाँ थे जाए, धुहाडा निकलवा माले, जीवन मा धीरज बहुत जरूरी से, अंग्रेजीना कोई लेखा के, पर्सिस्टंस, पैस पैसंस एंड प्रेयर, जीवन नी सफळतानी चावी कोई अंग्रेजीना लेखा के, पर्सिस्टंस, काम करो, बट पैसंस, पुरुसार्थ करो, पन पुरुसार्थ नी साथे प्रतिक्सा, धिरज्यो नथी तमारा जीवन मा, तो पुरुसार्थ भली भूत नथी ततो, गम्म गम्मेतली मेनत करो, गम्मेतला पग पचाडो, मातु पचाडो, एक दिवसमा आमबानी केरित यर मधित थवारी, थवानी चे, थवानी चे, भगवान बुद्धनी वार, बुद्धना सिश्या आनंद हता, एक वार बुद्ध ध्यानमाथी जाग्या, आख खोली, आनंदे विननती करी भगवन्त, कोई सेवा, आनंद मार माटे सामे जरणा माथी पानी लावने, आनंद गयोचे उतावल थी पानी लेवा माटे, अजी पानी लेवा जाई, जरणू नानू, सरस्मजानू, एज समये बराबर, बे पाडावो, आखलावो त्याथी निकलिया, जंगल अने जरणा मापड़िया, अने निकलिया, परिणाम सुमाईवू, जरणानू पानी एटलू बदू डोलू थै कयो, आनंद गयो हतो, आनंद अने उतावल थी, पन निरास्थेने पाचो वेड़ो, एने कयो भगवन्त, आ जरणानू पानी गंदू अने दूसित थैयो जे, आपनी आगना होई, मुँ थोड़े दूर जाओ, बिजू कोई सारू, स्वच जरणू मले, त्या थी पानी लेने आओ, बुद्ध कहे नई, आनंद मारे आ जरणानूझ पानी जोईए, अरे प्रभू, पिवालायक नथी देखातू, तुझा, बराबर जो, आनंद गयो, ज जिवन वाच्वा जेवोचे, चार वार आनंद ने पाच्व मुखले, पांचमी वार आनंद गयो, यहने एक द्रस्य जोई, जे गंदू पाणी हतू, जे डोडू पाणी हतू, जे काडू देखातू हतू पाणी, यह बद्धू स्वच्छ, निर्मल, काच जेवो बनी गयो हतू, यहने पाणी भर्यू, लहीने आयवो, बुद्ध्य अस्ता-स्ता कैयो आनंद, तू केतो हतू ने गंदू छे, काडू छे, डोडू छे, पिवालायक नथी, तो हवे क्यमा आउच्चो स्वच्छन निर्मलने चोखु बनी गयो, यहतो भगवन थोड़ो समय गयो ने, यहतले कचरो, किचर, धूड, बिजू बदू होतो ही, बद्धू निचे बेशी गयो तलिये, पाणी निच्च स्वच्छ थाई गयो, बगवान बुद्ध्य कहिवो आनंद, ते मने गणा दिवस्पेला प्रस्ण पुच्यो हतो ने, अंतरमा सांती नथी वडती, मुंजव गंदो कचरो, डोड, धूड, बदू तलिये बेशी गयो ने, दिरज्यना जीवन मासे ने, यहना अंतर निर्मल थता वार नही लागे, जीवन नो महान सदगुण चे दिरज, धेर्य धना ही साधवा, स्रीजी महाराज या वात करी चेना, बद्धा बहु सास्त्रमा वात, क क्समा विशेत आपड़े मना घणिवार साइम बढ़ू, आजना मानसमा निर्मानी पणुई न थी, धिरजए जीरो, क्समा नी तो वाततने क्समा एतले माफ करू, भुली जवू, आहा, बाईबल निया कथा, आपड़ा रुवाडा उभा करी दे, इसु ख्रिस्तने जीवत जीवता हाथ मा, माथा मा, छाती मा, पेट मा, पग मा, खिला मारी देवा मा, जीवता मानसमे, खिला मारवा मावे, और ये जिसस्यम बूले हे भगवान, आपड़ा अगनानी छे, दोजार इनोसन पिपल, फरगीव धेम, फरगेट धेम, हे स्वर्थ आबदाने तु माफ कर जे, आब दाने तु बुली जा, किटली दया, किटली दया, और आपन ने तो एक सब्द कोई किदो होए तो, जोई लेस, बतावी दैस, पांचनी वच्चे माने किदो ने, खबर पाड़ी दो, हुँ हम जेना मनमा, खबर चेंदा दा, माफ ही आपनी भावना किदली, घणा इमके अमारे जतु ज करू, अमारे माफ करू, यहने कस्तु नहीं करू, बस प्रस्न आज जचे, कौन माफ करे, प्रस्न ये जचे, जे माफ कर से ने, जे सहन कर से ने, जे जतु कर से ने, ये भगवान नो प्रिय बन से है, भगवाने ना उपर राजी था से, आब जा माटे बहु लाम्बी वातों करू तो इस समझाईने एतला माटे द्रस्टान तापो जटा, एतला माटे तमने समझावो जो, पेला साधु ओता, नदी किनारे नावाएवा, धोवी कपडा धोतो तो, गंदा कपडा धोवे, साधु महात्मा आउपर उडे, साधु फरिवार नावा राक, मारा उपर धिमे धिमे धोका मार, दोबी विफिरो, साधु राम, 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 राम करता फरिवार नाया, राम जी ने दयावी, साधु ने बचावी लो, दोबी ने खबर पाड़ी दव, अपना साधु तीजी वार बार निकला, अने दोबी याम, दोको, मायरों, छाटो, उड़ो, अने साधु नी आक लाल थए, शरीर फरफरवा लागियो, रुवाडा उभा थे गया, तारे, चातना, समझे से सो, साधु थे यहम मानेच, कुरोधमा मान साव बोले, कवर चैन, सु बोले, ताने यहम चे उँँ साधु चो यहम, जो विफरिशने तो तारा करता है, भगवान राम उत्तावर्थी गया आने विले मोडे पाचा वेला, सिता जी पुछिव, प्रभु क्यम तमे पाचा वेला, सु हतु रहस्या, उस साधु नी रक्षा करवा गयो तो रक्षा करवा गया न दुखी थे न के मायवा, रक्षा न थाई, गयो तो साधु मानी ने, बन बेई धोबी यह, धोबी थे गया, कोनी भगवान रक्षा करे छे, सहन करे नी, क्समा करे नी, माफिया पे नी, जतु क जे जुकी सके छे ए जगत मा जीते छे आ त्रण माथी एक पण सदगुण आवी जया इन्ये तो पण बहुँ मुटीवाद छे बहुँ मुटीवाद अन्य त्रण आवी गया अटले ब्रह्मरूप थे गया एकांतिक साधू बनी गया आलता चालता अक्सरदमना दर्वाजा जेवाब बनी गया तम्य बदा भगतो पण खूब ध्यानति आपड़ा जीवनमा आ सदगुण आवे एवी मेनत कर जो तमारा परिवारमा नानी नानी वाते जगडा थता इन्त थोड़ू जतू करू थोड़ू जवा देवू सारा निर्णाई लए शके आपड़ा आजए भगर निक्येश ने नवी गाडी लवे आपी नवू लाइसेंस आईवू तू एकने एक दिक्रो लाड़कवायतो होई ने सारी गाडी लावी दिधी निक्येश ने नवी गाडी मले युवानी चे नवू लाइसेंस आईवू यहने पन मजा पड़े गाड़ी नी अक्सिडेंट थाय। गाड़ी टोटल लोस्ट थाय गई। अजे भाई पूछिय। निकेस यह सरस जवाब गोठवी नापी दिदो। हम जोचन गोठवी नापी एकले। के पप्पा ये तो पेलो स्नो अतो बलेक आईसी थे गेल। येटले कार बलेक आईसी ले जाखी ठोकाई गई। अने खरेखर वेधर पन खराब जतु। येटले भगवानीने चांस हापेलो के ने खोटु बोली सके उबराबर। गाडी तोटल लोस थे गे अजी भाए वाद जानी साम्बली थी कसुद निकेशने की दूने बहुँ सहजरी ते नोर्मल एकदम ठपकाव गरे वाद लैली थी। थोड़ा दिवस गया निकेशने फिल थाए क्या खोटु थे क्यों में पप्पा अगल खोटु कईू। एक दिवस सामे थी पप्पा पासे आवी ने कईू। पप्पा सोरी में तमने कईू हतू खोटु हतू। खोटु बोलो तमारी पासे। कार खरे खर स्लिपरी हतू। बलेक आईसी थाईू हतू। यह निली अक्सिदेन न थाईू। इट वस माई मिस्टेक। तमे जो एक पिताये अतली नानी बाबत मा थोड़ू जतू करू। तो सामे दिकराये पण। बोलो। जतू करू। कन्फेस करू। करू। जीवनमा बहु समझवाज़े विवाद थी। एक बेकरी वाळो। वो मुटी दुकान आसपासना बधा गामडावमा थी। बधा पासे थी माखन मगावे। यमा थी ब्रेड वगेरे बनावे। तना आखा सहरमा नगरमा वेची। आ बेकरी वाळो ने तिया घणा बधा माण स्वावे एमा एक बरवाड रोजना करम प्रमाणे माखन लईने आवे। माखन आपी जै किलो। बराबत दरोज किलो माखन आवे। डोट वरस कय। एक बार पिला बेकरी वाळाना मंदमा विच्चाराय वो बद्दानू माखन जोकवान एमा भरवाड गामडानों सामान जिमानस एनू माखन जोक्यू किलो नी जग्याई 900 ग्राम थाई। 222 से जोक्यू 222 से पन 900 ग्राम, 322 पन 900 ग्राम, औने आप बेकरी वाळा मालिक नो मघच गयो भरवाड सामे एने कोट मा केस कयो। भरवार ने बुलावा मायव, मुद्धो येव हतो, आ छेतर पिंडी करे छे, डोट वरस थी किलो माखण आपे छे, पने सामे किलो ना नामे 900 ग्राम लावे छे, 100 ग्राम दरोज ओचुव होई छे, डोट वरस नुए पेनल्टी थायाने, मुद्धो ये हतो, कोर्ट मा तो बन्ने पक्षणों सामबलवा मा आवे, गामडानो अभण मानस, पेली वार कोर्ट जोईली अने, येने पुछवा मैव, तारी सामे डोट वरस नो आटलो मोटो दन्ध थसे, बोल तारे किये वुँछे, गामडानो अभण मानस, येने आद जोड़िन विरंती कर कि साहेब अमे तो गामडाना मानसोची, अमे कई जोखवा माटिनी वस्तु राकता नथी, उन आ साहेब ने त्यां थी, पूछो, येना साते सात नोकर जाने छे, उन रोज आवतो, अने अत्यारेपन आवूँछू, अने करूँछू, रोज येमनी दुखाने ची एक किलो ब्रेड लवुछू, ये ब्रेड मारा घरे लई जावुछू, ये ब्रेड थीच किलो माखण जोखूँछू, और नी माखण येमने पाछू आपूँछू, हम जीगान तमे, मारे बिजु कहीं केवू, नोथी आतलू केवूँछे, अमारा घरमा क्या जोखवाना जोखण जेट, बोलो। तमे कोईने मारे सो, तो हमे कोई मारे से, ठारे से, तमे कोईने तार शो, तो हमे वाड़ो तमने पाण, तार शे। माण सो अधीरा बहुछे, अधीरा कि हूँ आजह कोईकशनी सारूव सामेवालों आजह नाजह Anyway सारूव प्रस्न होऍचै स्बाभर ब्रता जे आमबाने पाणी पासो ये आमबाने ठाकोरजी केरी नहीं आपे केम ये आमबाने केरी आपे ने तो तमने अभिमान वदे में पाणी पायू एकले केरी आवी जे तमारू हुँपणू वदे अहंकार वदे मारा ठाकोरजी नी लिला अदभूत छे डोंगर जिदादाना सब्दो महारा ठाकोरजीनी लिला अदभूत छे तमें जे आमबाने पाणी नाक सो ए आमबाने केरी नहीं आपे पड़ा तमारू पाणीलू पाणी व्यर्थ नहीं जवादे बाजुवाड़ा आमबाने केरी चोक्क साप से सु महाराज नी लिला छे है बस आतलू समझाय जयन तो बहुँ छे तमें कोईकनू सारू करो तमें कोईकनू भलू करो ए तमारी साथे भलूज करे ए तमारू सारूज करे तमें कोईकनू सारू बोलो ए तमारू सारूज बोले आ जे अपेक्सा राखो चो ने आपेक्सा तो भयंकर दुखनू कारण चे स्वामी राम सुखधास जी महराज महापवित्र संतने याद करी लव आठ प्रकारनी अपेक्सा आम तो अपेक्सा बद्धी दुख जापे चे राजकोड गुरुकुलना सास्त्री जी महराज एम कहता बव जुनी स्वामी जीनी वाद आपड़ा देसी मानसो पेला पत्र लगताने अटले पत्रमा छेले अचुक लगता कि आ पत्र मले अटले वलतो जवाब तमे पत्र थी जणाओ जो सास्त्री जी महराज राजकोड गुरुकुलना एम कहता कि कोईकने एम कह उक्तुमने पत्र वलतो लगतो लगते ये पन दुखनू कारण चे कानके पत्र मनमा थे पत्र मलो शेक नई मेलो होई ये वाचिन जवाब क्यम न लग्यो तमारा पेटमा अम्मेशा बलत थायाज करे तमारू बीपी अपने अपज रहा करे जिटला इना करता लख्वूज नई आतली अप्यक्साइद दुखाबे तमे सभामा कोईना बे सारा सब्द बोईला नी तमारा सारा सब्द न बोईला अटले तरत दुख तमे कोईकनू भलू करू याने तमारू भलू न करू अटले तरत दुख पन एम विचारो उन भलू एकले करू चो मारा महराज नी आगन बलू एतले करूछु उन दिक्रानी सेवा एतला माटे करूछु एतला माटे नई के दिक्राओ मारी सेवा करे एतला माटे का दिक्राओ ठाकर जिये मने आये पाछे उहेनी जो सेवा करीशेनु ध्यान द्राकिश तो मारा महरा महराज राजी थसे ते बहुत सारू तारू भगवान ना भक्त चे नि शेवा करीश मारा महराज राजी थासे माटे मारा करतवय प्रमाणियनी सेवा करूँ गुरुजी कहे छेने तमारा संसार मा पन तमे भगवान ने उनेरिदो संसार पन सत्संग बनी जशे अध्भूत आत्रण वाच्छे दादा, निर्मानी पणू, दिरज, अनेक्षमा सागर नी वाच्व तो एकली यहां सागर जेविच्छे दादा, दस चोपाई थे अजी तो ग्रंत एकलो अध्भूत छे, अने अजी रंगोत्सवनी तो वार छे आमाई एकले आपणे आ रंगोत्सवनी बिजी वातो जागल रंगोत्सवनी वरणनाव से, एवाध सामबली सुप परम दिव से, काल एका दसी छे बदा भक्तो ने मारी नम्रविननती वाला भक्तो तमें कठा सांबलोँ चो आ कठा सांबलवा करता आपने एक एतला निर्मा नीची थोड़ू विचारी। आपने मान-मान, मान क्याँ-क्या नड़े छे, मान-अपमान नी असर आपना जिवन मा क्या गतली थाई छे? अहंकार आपनो क्या परिवार मा, सत्संग मा, समाज मा, कई जिगे आपने हिरान करें? थोड़ू विचारो, थोड़ू विचारो, एकाद वाद पन जो पकड़ाई जसेने, एकाद वाद, एक वाद करी दो दादा, बोलो ने, तमें राजियोई तो कर दिया आपड़े, जनारदन स्वामी न अमना संतता, एमना एक सिस्य अता एकनाथे नू नाम, गणा बदा एमना सिस्य मा एकनाथने, वहवटनू काम एमने सोपेलू, एक नात भला, भोला, निर्दोस, मानस, वहिवट राखे आश्रम नो एक दिवस वहिवट करता एक पाईनी खोट आवी, एक नात ने ध्रासको पड़ो, कि मारी सेवा खोटी थाई जसे, खोट तो चाले दने, इसाब तो बराबरत था वो जोए, बधा सुई गया छे, एक ना स्वामिये, रात्रे जोयू, बाजुनी एक जुपडी, एमा एक दिवो सलगे छे, एनो मतलब, कि कोई जागे छे, यमने कुतु हल थायू, कि रात्रे दिवो कोण सलगतो राखे ने सुई गया छे, तवा जागे छे, कुतु हल था उभा थाया, जो आएवा, एक नात, एव उन्धु घालीन मंडेला, यमने समझाये गया, गम्मे ते घुचवण छे, घणी वारसुदी पाछल उभारेया, जोवे छे सूँ करे छे, यमने लाग्यू, कि कही कि हिसाब मा ताल बेस्तो न थी, एवा मा पेला, एक नात, सवार थे गय, अंजवालू फेलावा तो यहनु ध्यान तुटु नथी, सामे गुरू आविने उभाछे, जनारदन स्वामी, तो यह ध्यान तुटु नथी, आवा तल्लिन थे गया, यमा अचानक, पेली जे एक पाईनी खोटती, यह मली गय, नाचवा लागया, हाथो पचला लागया, आनन आनन खुस-खुस साइड उपर उभेला, जनारदन स्वामी, यह अगल आविगया, सामे आविगया, यह मने जोतानी साथे एक नाथ अवाक बनी गया, आप अहीं, अत्यार नाएवा, बेटा हुँ तो क्यार नो उभोचु, सुन थायू, एने मांडीने बधी वात करी, इसाब मली गयो, साब माथी एक पाईनी खोटपन पकड़ानी, तने अतलो आनन्द थयो, बस मारे तने एकलू ज केवुँ छे, तारा जिवन एकाद खोटपन तु पकड़ी लईशने, आना करता करोड घणो आनन तने थसे, बस, आ कथा माथी सुन पकड़वानू चे आपड़े, केतला पाईनी खोटपन पाईनी, पन एक पाईनी मलसे तो पन गणो चे, निर्मानी पनू, धिरज, अनने त्रीजो सदगून, अधभूत आपदा सदगूनों चे, अनने जेन मुनी नो पुस्तक बो यादावे, मारी पास ये पुस्तक नथी, हमना घणा समय थी, हमना सोधू एकेक अठवार्यू प्रवचन करू, एकेक सदगून विश्यमना चिंतनो रजूत हया, अधभूत आ सदगूनों बोलवा सेला छे, भगवाननी कुरूपा होई, तोज आ सदगूनों मली सके छे, आपने भग्यसाली, आवा सदगूनों जेमना जीवन मां छे, येवा मलसे, मलसे, अगलनी कथा आपने परम्दिव से, आवतिकाल एकादसी नी धून चे, बधा भग्तो जरूर्ती धून करवा मंदिर मा पधार्जो, बोलो घनस्याम महराजनी जय, स्रीपतिम स्रेधरं सर्वदेवेश्वरं भक्तिधर मात्मजं वासुदेवं हरे, माधवं के नारायनं नीलकंथं भजे